गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। ओम जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे। आप सब सकुशल होंगे इसी आशा के साथ मैं नेहा Joshi स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो में जानेंगे संकट चौथ 2021 में सबसे पौराणिक व्रत कथा। जो व्रत करते हैं या जो नहीं भी करते वो इसको सुनने मात्र से ही पूर्ण रूप से फल की प्राप्ति होती है। संकट चौथ जैसा कि सबको विदित ही है, भगवान गणेश और चंद्रमा को समर्पित है। संतान की सुख समृद्धि, घर में किसी भी तरह की कलेश कलह आदि को मिटाने के लिए संकट चौथ का व्रत किया जाता है, जो कि विशेष रूप से फल देने वाला होता है। संकट चौथ व्रत हर महीने पड़ता है, जैसे सबको विदित ही है, लेकिन सबसे खास संकट चौथ पंचांग के अनुसार माघ माघ की जो महीने में पड़ती है उसे माना जाता है। इसे संकष्टी चतुर्थी, तिल चौथ, संकट चौथ आदि अलग-अलग नामों से जाना जाता है। इस दिन माताएं अपनी संतान की सलामती के लिए व्रत रखती हैं, सुबह विघ्नहर्ता की पूजा करती हैं और शाम को चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत खोलती हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार संकट चौथ के दिन गणेश भगवान के जीवन पर आया सबसे बड़ा संकट टल गया था, इसलिए इसका नाम संकट चौथ पड़ा। इसके पीछे और भी बहुत अधिक कहानियां हैं, पर यह विशेष रूप से इसी कारण से इसका नाम संकट चौथ पड़ा है। यह जीवन के समस्त संकटों को दूर करने वाली होती है, इसलिए इसे विशेष रूप से फल देने वाला माना जाता है। इस साल 2021 में सर्वप्रथम 31 जनवरी को संकट चतुर्थी का व्रत किया जाएगा। मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने संकट चतुर्थी की किस तरह से पूजा करनी चाहिए, क्या विशेष रूप से एक उपाय करें जो संतान की सुख समृद्धि में कारगर हो, इसके बारे में बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप उसे ज़रूर देखिए। अब जान लेते हैं संकट चतुर्थी का क्या महत्व है। संकट, जैसा कि मैंने बताया, संकटों को हरने वाला। इस व्रत को करने से भगवान गणेश बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं। महिलाएं अपनी संतान की मंगल कामना और लंबी उम्र के लिए इस दिन निर्जला व्रत रखती हैं। भगवान गणेश की प्रथम पूज्य देवता के रूप में आराधना की जाती है, इसीलिए कोई भी शुभ कार्य करने से पहले भगवान गणेश की आराधना की जाती है। इसी चतुर्थी में श्री गणेश की उपासना के साथ कथा भी सुनाई जाती है। बिना कथा के कोई भी व्रत अधूरा माना जाता है।
अब जान लेते हैं किस तरह से यह व्रत करना चाहिए। संकट चतुर्थी के दिन सर्वप्रथम महिलाएं सुबह उठकर स्नान आदि करने के बाद उपवास रखने का प्रावधान है या वह उपवास का संकल्प लेती हैं और चंद्रदेव के दर्शन के बाद अर्घ देकर ही व्रत को तोड़ती हैं। कई स्थानों पर महिलाएं कुछ इस दिन कुछ नहीं खाती, वहीं कुछ स्थानों पर महिलाएं उपवास तोड़ने से पहले खिचड़ी, मूंगफली या फलाहार करती हैं। इस दिन शकरकंदी का भगवान गणेश को भोग लगाने से विशेष रूप से फल की प्राप्ति होती है। संकट चतुर्थी के बाद सफ़ेद कपड़े के दिन सफ़ेद कपड़े धारण कर गणेश प्रतिमा को ईशान कोण में एक चौकी पर स्थापित कर देना चाहिए। ध्यान रहे कि लाल या पीला रंग गणेश जी को बहुत अधिक प्रसन्न है, उसे अवश्य बिछा दें। फिर गणेश जी की प्रतिमा पर गंगा जल छिड़क कर उनकी पूजा शुरू करनी चाहिए। इसके बाद रोली, अक्षत, दुर्वा और फूल चढ़ाएं। फिर पान, सुपारी और फूल का भोग लगाएं। इसके बाद देसी घी, धूप आदि से उनकी पूजा करें और आरती करें। और एक विशेष मंत्र बताना चाहूँगी, पूरे दिन ओम गणेशाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए भगवान को याद करते रहना चाहिए। संकट चतुर्थी के दिन कुछ घरों में तिल और गुड़ का बकरा बनाकर उसकी बलि दी जाती है। इस दिन महिलाएं सम, एक साथ समूहों में एकत्रित होकर भगवान गणेश की कथाएं सुनती हैं, जो कि विशेष रूप से फल देने वाला होता है। अब जान लेते हैं इसकी कथा, जो कि काफ़ी पौराणिक है। एक समय की बात है, राजा हरिश्चंद्र के राज्य में एक कुम्हार रहता था। वह मिट्टी के बर्तन बनाता, लेकिन वह हमेशा से ही कच्चे रह जाते हैं। इतनी मेहनत के बाद भी एक पुजारी की सलाह पर उसने इस समस्या को दूर करने के लिए एक छोटे बालक को मिट्टी के बर्तनों के साथ आव में डाल दिया। उस दिन संकट चतुर्थी थी। उस बच्चे की माँ अपने बेटे के लिए परेशान थी। उसने गणेश जी से बेटे की कुशलता की प्रार्थना की। दूसरे दिन जब कुम्हार ने सुबह उठकर देखा तो आव में उसके बर्तन तो पक गए थे, लेकिन बच्चे का बाल भी बांका नहीं हुआ था। वह डर गया और राजा के दरबार में जाकर सारी घटनाएं बता दी। उसके बाद राजा ने उस बच्चे और उसकी माँ को बुलवाया तो माँ ने भी सभी तरह के विघ्न को दूर करने वाली संकष्टी चतुर्थी का वर्णन किया। इस घटना के बाद से पूरे विश्व में जो भी जहाँ भी धार्मिक हिंदू मान्यता के लोग रहते हैं, महिलाएं संतान और परिवार के सौभाग्य के लिए संकट चौथ का व्रत करने लगी। यह एक छोटी सी कहानी थी जो कि बहुत प्रेरणादायक थी।
जिस प्रकार से भगवान गणेश ने उस कुम्हार की और उस बच्चे की रक्षा की, हे प्रभु उसी तरह से जितने भी श्रोतागण हैं उन सब के परिवार और बच्चों की रक्षा करे। यह एक सबसे पौराणिक कथा थी जो कि संकट चौथ की पूजा के समय सुनी जाती है। जो भी संकट चौथ का व्रत नहीं भी करते हैं उन्हें भी संकट चतुर्थी व्रत की कथा अवश्य सुननी चाहिए। संकट चतुर्थी व्रत करने से, इसकी या इसकी कथा सुनने से घर परिवार में आ रही जो भी संकट विपदाएं होती हैं वह दूर हो जाती हैं। कई दिनों से रुके मांगलिक कार्य संपन्न होते हैं तथा भगवान श्री गणेश की असीम सुखों से प्रार्थना पूर्ण होती है। माघ माह की किसी भी चतुर्थी के दिन भगवान श्री गणेश की पूजा के दौरान संकष्टी चतुर्थी व्रत कथा का सुनना या पढ़ना जरूर चाहिए, जो कि विशेष रूप से फल देने वाला होता है। इस तथ्य में एक शब्द और जोड़ना चाहूँगी कि आप जब भी श्री गणेश की पूजा करें, इस दिन तिलकूट बनाने का, जैसा कि नाम से ही है, तिलकूट भी बोला जाता है इसको, कहीं कहीं पर कहीं संकष्टी चतुर्थी या संकट चौथ आदि इन नामों से जाना जाता है। तो भगवान को आप इस दिन उनकी पसंदीदा दूब चढ़ाना ना भूलें या पीले लड्डुओं का भोग अवश्य इनको लगाएं। इससे भगवान गणेश विशेष रूप से प्रसन्न होते हैं। आप चाहो तो भगवान गणेश की प्रतिमा को आप पंचामृत से भी अभिषेक करा सकते हो, जिसमें दूध, दही, जो भी पंचामृत में शहद आदि पड़ते हैं उनसे स्नान करवा सकते हो। यह भी एक विशेष रूप से उपाय है जो समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला होता है। वीडियो आपके लिए यूजुअल रही हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। भगवान गणेश की आप पर विशेष कृपा हो, इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।